हाई अवरिवन वेलकम टू माई चैनल एक लेडिस कारडिगन और बच्चों की फ्रॉक पर डाल सकते हैं बहुत इजली बहुत आसान है और देखिए इसको जाली वाला पैटन है इसलिए आप लेडिस और गल्स पर ही टालिए तो देखिए बहुत इजी है बनाना और इसके ल देखिए कैसे करेंगे पहली लाइन सीधी साइड में एक पंदा उतारेंगे और आप धागा अपनी तरफ करके एक पंदा उल्टा बनाएंगे ऐसे फिर धागा पीछे करके पांच पंदे सीधे एक, दो, तीन, चार पाँच फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे अब इस तरीके से ये पूरा डिजाइन चलेगा दो फंदे उल्टे, पाँच फंदे सीधे पाँच सीधे बनाएंगे चार, पाँच दो उल्टे पाँच सीधे फिर लास्ट में एक फंदा उल्टा और लास्ट का फंदा सीधा साइड्स में हमने एक फंदा उल्टा रखा है और बीच में दो-दो फंदे उल्टे हैं तो देखिए उल्टी साइड में जैसे दिख रहा होगा वैसी ही बनाना है हर बार जैसे आपकी उल्टी साइड देके ऐसी बनेगे, एक फंदा मुल्टा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, और पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और पांच, और बीच में दो फंदे सीधे आएंगे, क्योंकि उधर से दो उल्टे हैं, तो सीधा है याने की और एक उल्टा तीन चार और आच लास्ट में एक सीधा और सबसे लास्ट का फंदा एज का उल्टा उल्टी लाइन आपने हर बार ऐसी बनानी है आप देखिए तीसरी लाइन सीधी साइड में एक फंदा उतारेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे फिर दागा पीछे करके एक बार लपेटेंगे ये जाली होगे आपकी ऐसे लपेटा उसके बाद दो फंदे ऐसे उतारें एक दो और इनको यहां लेके इस तरीके से लेके बैक साइड से इन दोनों को दो का एक कर देंगे ऐसे फिर एक फंदा सीधा और फिर दो फंदों को फ्रंट साइड से दो का एक करेंगे अब यहां पर एक फंदा आपका क्योंगी कम हो गया दो का एक क्या है तो धागा आगे करके एक बार ऐसे जाली डाली और उल्टा फंदा बनाया तो यहां पर जाली आ जाएगी फिर एक और उल्टा है, उसको भी उल्टा बनाएंगे अब ये फंदे बार बार repeat करते वह जाएंगे अब देखें फिर से यही repeat करेंगे धागा ऐसे गुमाएंगे एक बार दो फंदे ऐसे slip करेंगे ऐसे, ऐसे फिर इन फंदों को इसके लेके 2 का एक कर देंगे अब यही 5 फंदे बार बार ऐसे करेंगे, धागा गुमाके, slip करेंगे 2 फंदों को उतारेंगे, फिर यहां लेंगे ऐसे, इनको back side से 2 का एक कर देंगे, 1 फंदा सीधा, 2 को, 2 फंदों को, front side से 2 का एक, 1 फंदा ऐसे गुमाया एक बार धागा, और एक last का फंदा उल्टा, और एक सीधा, उल्टी लाइन जैसे मैंने second row बताई है, वैसी ही बनानी है, जो आपके जाली के फंदे हैं, वो भी बनेंगे, एक उतारा, एक सीधा, फिर यह देखें, यह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और पाँच, फिर दो सीधे, फिर पाँच उल्टे, ध्यान से जाली आपकी उतरनी नी चाहिए, नहीं तो जाली खराब होगी, तो डिजाइन भी खराब हो जाएगा, और फंदे कम हो जाएंगे आपके, फिर दो सीधे, पाँच उल्टे, चार, पाँच, लास्ट में एक सीधा और एक उल्टा, अब देखें, पाँच वी लाइन सीधी स एक फंदा उतारेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, उसके बाद धागा गुमाएंगे इस तरीके से, बैक साइड से तीन फंदों को तीन का एक कर देंगे इस तरीके से, एक साथ तीन फंदों को तीन का एक किया, फिर धागा गु कहा हैं , अब दो फंदे उल्टे हैं कि फिर एक फंदा सीधा धागा गुमाके तीन फंदों को बैक साइड से चसालाई डालके ऐसे तीन फंदों को तीन का एक करेंगी हैं अब दागा घुमाके एक फंदा सीधा ऐसे दिकरें इस तरीके से डिजाइन बनेगा फिर दो फंद उल्टे दो के बाद विच्टें इने आपने ऐसी करने हैं देखे एक फंदा सीधा बनाया रागा घुमाके-बिच की tyre नारेक फंदा सीधा बनाया अब लास्ट में आपका एक उल्टा दिखेगा उल्टा और जो last का फंदा है वो सीधा उल्टी रो वैसी बनेगी जैसे हमने second row बनाई थी एक फंदा उतार के एक सीधा पाँच उल्टे फिर दो सीधे पाँच उल्टे दो तीन चार पाँच दो सीधे एक दो तीन चार पाँच दो सीधे पाँच उल्टे लास्ट में एक सीधा और लास्ट का उल्टा ये आपकी छे लाइन्स पूरी ओगई है छे लाइनस का डिसाइन था और इस तरीके से ये पैटर बनेगा देखे तो देखे थोड़ी सी लाइनस इसमें डालने के बाद इसका लुक इस तरीके से आएगा तो आप भी बना सकते हैं फिर बनाईए और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिले मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब त झाल झाल